संबल में आधार बनाने के नाम पर चल रही है रिश्वत एक तरफ योगी सरकार दावा कर रही है फ्री आधार बनाने का मगर यूपी में आधार के नाम पर की जा रही है उगाही कैमरे में आपको साब दिखाई दे रहा है अंधी बच्ची से रिश्वत लेते हुए बहजोई बैंक ब्रांच में बैंक के जिला अग्रणी अधिकारी पी बैठते हैं भारत सरकार के निर्देश नुसार आधार कार्ट बैंकों बाननी सरकारी संस्थानों में बनाए जा रहे हैं सरकार की ओर से नया आधार पंजिकरन शुल्क शून्य और किसी भी प्रकार के संचोधन का शुल्क रुपए 50 रखा गया है बैंक में आधार बनाने वाले लोगों से आधार बनाने के नाम पर 100-500 रुपए तक अवैद वसूली करते हैं ऐसा ही एक मामला नगर बहजोई पास के ही एक गाउन निवासी गरीब व्यक्ति ने अपनी दो बच्चियों के आधार कार्ट बनवाने आया जिनमें से एक बच्ची अंधी है आधार बनवाने के लिए सिंडिकेट बैंक में आधार बना रहे रिफाकत नामी लड़के से संपर्क किया बकॉल व्यक्ति बैं दिनाग 23 जन्वरी को फार्म जमा कर लिए और आधार कार्ट की परचिया निकाल कर अपने पास रख ली जब उस व्यक्ति ने परचिया मांगी तो रिफाकत और उसके साथी ने साड़े 300 रुपए देने की बात कही जब उस व्यक्ति ने रुपए दे दिये तब जाकर पास रिफाकत नामी लड़के ने परचिया दी जब तुन्हें आधार सिंडिकेट बेंक में बनवाएं तो साड़े 300 रुपए दिये पच्छों के आधार के साड़े 300 किते रुपए दिये बैंक में और तुस्वा मना कर रहे हैं फिरी बनते हैं आधार कार्ट मना कर रहें पैसे दो कहां पर मांग रहे हैं सिंडिकेट बैंक में कल से परेशान आती हैं लेकिन मैंने आपकी फोर में खीच कर आपको पिट दी थी तुस्वा कल भी समझा तो जब पैसे नहीं जांगे फिरी बनेगा तो मैं क्या गया रुपए ले रहा है सब से लोगों से बैसा और एक आधार के नहीं के फिरी बनता नहीं आधार नहीं सुरुपे ले रहा है लेकिन में सब्सक्राइब काटे उन्हें बड़े मुश्किल से बनाया हैं उसमें